चलिए दोस्तों, रेसिडेंशियल स्टेटस आपका इलस्ट्रेशन नंबर वन देख लेते हैं। इसके बाद फिर इलस्ट्रेशन नंबर टू, ये आईसीएम मॉडल बैच है आपका। स्टार्ट करते हैं इलस्ट्रेशन नंबर वन से, ठीक है। इलस्ट्रेशन नंबर वन कहता है मिस्टर आनंद करके कोई इंडियन सिटीज़न है, यहाँ पे इंडियन सिटीज़न है। इवन यहाँ पे कहता है and and member of crew है, ठीक है। अब ये वर्ड इंपॉर्टेंट है कि मेंबर ऑफ क्रू है, ये वर्ड को हम हाईलाइट करेंगे, ये वर्ड को हम हाईलाइट करेंगे, इसे छोटा कर देते हैं, मेंबर ऑफ क्रू, ठीक है। मेंबर ऑफ क्रू है सिंगापुर। बाउंड कहता है कि Indian ship engage in carriage of passenger in international tariff. कहता है कि यहाँ पे सिक्स्थ जून को यहाँ पे चेन्नई पोर्ट के हिसाब से कहता है कि यहाँ पे ये डिस्चार्ज हो रहे हैं, मतलब कि यहाँ पे नीचे भी डेट आपको दे रखी है कि फॉलोइंग डिटेल आपको दे रखा है ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर के हिसाब से। और आप कह सकते हैं कि असेसमेंट ईयर, असेसमेंट ईयर के हिसाब से बोले तो ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फाइव और प्रीवियस ईयर के हिसाब से बोले तो ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर, ये तो सीधी सी बात है। नीचे कुछ इन्फॉर्मेशन दे रहा है। इसी के साथ कहता है कि एज्यूम करिए कि his stay in India last four previous year के हिसाब से वो है आपके पास में फोर हंड्रेड डेज, ठीक है। अब यहाँ पे जो डिटेल ये कह रहा था सिक्स्थ जून के हिसाब से वो यहाँ पे कहता है, तो यहाँ पे जो ऊपर कह रहा था सिक्स्थ जून वाली चीज़ यहाँ पे कही है कि date enter into continuous discharge certificate, मतलब कि यहाँ पे डिस्चार्ज कब हो रहे हैं, मतलब कि यहाँ से डिस्चार्ज, मतलब कि डिस्चार्ज का मतलब होता है कि पर्सन जो है जिसकी भी बात कर रहे हैं मिस्टर आनंद, वो शिप में बैठकर निकलने वाले हैं कौन सी डेट को, सिक्स्थ जून को, ठीक है, टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री। और कहता है कि कंटिन्यूस आपका discharge certificate in respect of signing off, ठीक है, ये ज्वाइनिंग का था और ये साइनिंग ऑफ का, ठीक है। तो डिस्चार्ज से आपको यहाँ पे डेट दे रखी है कि आपका ज्वाइनिंग के लिए जो डिस्चार्ज डेट थी वो सिक्स्थ जून और साइनिंग ऑफ के लिए जो डेट है वो नाइन्थ दिसंबर है, ठीक है। तो ये आपको डेट आपको दे रखी है ऑलरेडी, ठीक है। सिंपली यहाँ पे क्या करना होता है, यहाँ पे आपको कैलकुलेट करने के लिए कहा है कि रेसिडेंशियल स्टेटस आपको फाइंड आउट करना है। रेसिडेंशियल स्टेटस आपको यहाँ पे कैलकुलेट करना है कि determine residential status of mister Anand. बहुत ज़्यादा सिंपल होता है, लेकिन यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट बात थी वो ये चीज़ थी कि मेंबर ऑफ क्रू है। अब जब बात करते हैं मेंबर ऑफ क्रू की, तो यहाँ पे आपके कॉन्सेप्ट में एक चीज़ आ जाती है कि यहाँ पे रेसिडेंशियल स्टेटस पूछा जाता है तो आपके पास में दो कंडीशन होती है, अगर आपको पता है, ठीक है, तभी तो आप ऐसे मॉडल बेच देख रहे हैं तो आपको वैसे भी पता होगा कि दो कंडीशन होती है। पहली कंडीशन 182 डेज या फिर उससे ज़्यादा होना चाहिए प्रीवियस ईयर में, और, और करके, ठीक है, ये कंडीशन फुलफिल होते हैं तो ठीक है, तो आप रेसिडेंट बन जाएंगे। या फिर दूसरी कंडीशन भी होती है कि प्रीवियस ईयर में आपके पास में सिक्सटी डेज और preceding previous three sixty five days या फिर उससे ज़्यादा होना चाहिए। यहाँ पे मैं आपको इससे रिलेटेड यहाँ पे ये आपको कंडीशन भी दिखा देता हूँ, कंडीशन आपके पास में है यहाँ पे कि सबसे पहले तो एक कंडीशन है कि 182 डेज़ प्रीवियस ईयर में आप कंप्लीट कर लीजिए 182 डेज़ या फिर उससे ज़्यादा अगर हो जाते हैं तो अब आप रेसिडेंट बन जाएंगे, या फिर और करके ये कंडीशन फुलफिल नहीं हुई दूसरी करेंगे तो भी आप रेसिडेंट बन जाएंगे, ठीक है। दूसरी कंडीशन है प्रीवियस ईयर में आपके पास में क्या 60 डेज़ और प्रीसीडिंग प्रीवियस फोर ईयर में, मतलब कि प्रीवियस ईयर में 60 डेज़ या फिर उससे ज़्यादा है और प्रीसीडिंग प्रीवियस फोर ईयर, ठीक है, प्रीसीडिंग प्रीवियस फोर ईयर में 365 डेज़ या फिर उससे ज़्यादा है तो भी आप रेसिडेंट बन जाएंगे। लेकिन जब मैं बात करूँ आपका क्रू मेंबर्स की, ठीक है, या फिर मैं कहूँ इंडियन ओरिजिन की, तो वहाँ पे आपको स्पेसिफिकली बताया गया है कि जो आपकी पहली कंडीशन, दूसरी कंडीशन है ये वाली, ये वाली कंडीशन आपकी अप्लाई नहीं होती है, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ पहले वाली कंडीशन अप्लाई होती है। ये मैं आपको ऊपर ऊपर से बता रहा हूँ, यहाँ पे आपको ये सारी चीज़ें पता है क्योंकि आईसीएआई मॉड्यूल बैच चल रहा है, राइट। तो ये सारी चीज़ें आपको पता है, मैं सिंपली ऊपर ऊपर से इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। इसके लिए अगर यहाँ पे है तो हम यहाँ पे रेगुलर बैच भी चला देंगे, अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है तो आप मुझे बता सकते हैं कमेंट सेक्शन के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे आपको आईसीएआई मॉड्यूल बैच में थोड़ा बहुत कॉन्सेप्ट बताया जाएगा। तो सिंपली मुझे यहाँ पे क्या देखना है सर, ये क्रू मेंबर है तो 182 डेज़ वाली ही कंडीशन अप्लाई होगी। अगर 182 डेज़ कंप्लीट कर लेते हैं तो मिस्टर जो यहाँ पे नाम दे रखा है आनंद, वो क्या बन जाएंगे, रेसिडेंट। अगर नहीं होता है तो वो नॉन रेसिडेंट होगा, ठीक है। तो आइए जल्दी से देख लेते हैं कि क्या ये रेसिडेंट है या फिर नहीं। तो ऑलवेज ध्यान रखिए, जब मैं बात करता हूँ क्रू मेंबर्स की, ठीक है, तो मैं आपका जो ज्वाइनिंग और डिस्चार्ज का जो डेट है, ज्वाइनिंग और साइनिंग ऑफ का जो डेट है, उसे इग्नोर करेंगे। ये सिर्फ और सिर्फ कब होगा, जब मेंबर ऑफ क्रू होगा। मेंबर ऑफ क्रू नहीं है, मतलब कि नॉर्मल पर्सन है, नॉर्मल पर्सन की बात कर रहा है कि इंडिया से जा रहा है मान लीजिए सिक्स जून को, ठीक है, और आ रहा है वापस इंडिया में नाइन्थ दिसंबर को, ठीक है। तो ये स्टे के अंदर जो स्टे के डेट आप डेज आप कैलकुलेट करेंगे ये इंक्लूड होंगे, ठीक है। इसको इंक्लूड करेंगे कब, जब ये नॉर्मल पर्सन की बात हो। लेकिन जब मेंबर्स ऑफ क्रू की बात हो तो वहाँ पे जो डिस्चार्ज का डेट होता है उसे इग्नोर करके देंगे, मतलब कि इसे आप जो है यहाँ पे कैलकुलेशन में नहीं लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जल्दी से कैलकुलेट करिए, यहीं पे हम स्टार्ट कर देते हैं। फर्स्ट अप्रैल से आपका आपका ईयर स्टार्ट होता है, तो फर्स्ट अप्रैल, तो अप्रैल के कितने डेज़ होंगे, थर्टी, ठीक है। यहाँ पे हम डेज़ वगैरह लिखते जाते हैं और यहाँ पे हमें पता चल जाएगा कि आंसर 182 डेज़ हो रहे हैं, तो ठीक है, तो आप रेसिडेंट है, वरना आप नॉन रेसिडेंट है, ठीक है। तो थर्टी डेज़ अप्रैल के, मई जून के कितने डेज़ लेंगे, सिक्स्थ जून को कैंसिल करेंगे, क्रू ऑफ मेंबर है, इन दो डेट को इग्नोर करेंगे, इसके पीछे की डेट लेंगे, ठीक है। तो only and only five days लेंगे जून का, ठीक है। इसके बाद तो ये चले गए मिस्टर आनंद, ठीक है, और जून ख़त्म हो गया, जुलाई ख़त्म हो गया, अगस्त ख़त्म हो गया, ठीक है, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर, नाइन्थ दिसंबर को वो वहाँ से निकले, मतलब कि नाइन्थ दिसंबर को नहीं लेंगे, टेंथ से लेंगे, मतलब कि थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक होता है, जिसमें से नाइन डेज़ आप हटा देंगे, नाइन डेज़ हटा देंगे, ठीक है, नाइन्थ भी आपको नहीं लेना है। तो कितने आ रहे हैं, ट्वेंटी टू डेज़, ठीक है, दिसंबर के ट्वेंटी टू डेज़, जैन, फेब और आपके पास में मार्च, ठीक है। तो जल्दी से इसका टोटल लगाइए, आपको पता चल जाएगा कि क्या ये 182 डेज़ रहे हैं। अगर 182 डेज़ या फिर उससे ज़्यादा इनका स्टे रहा है, ठीक है, ये प्रीवियस ईयर की कैलकुलेशन हम कर रहे हैं twenty two, twenty three, twenty four की, ठीक है, प्रीवियस ईयर 23 24 यहीं पे कहा था ना, प्रीवियस ईयर 23 24 और 23 24 की इन्फॉर्मेशन आपको गिवन है, ठीक है। तो प्रीवियस ईयर में 182 डेज़ या फिर उससे ज़्यादा होना चाहिए, ये हमारी कंडीशन है। टोटल कर लीजिए, क्या 182 डेज़ या फिर उससे ज़्यादा हो रहा है तो हम कह देंगे कि ये रेसिडेंट है, अगर उससे ज़्यादा नहीं है तो ये नॉन रेसिडेंट बन जाएगा। इसका टोटल अगर लगाएंगे तो यहाँ पे जो आपका टोटल आएगा वो आएगा यहाँ पे वन सेवेंटी एट, ठीक है, 178 डेज़ आपका यहाँ पे निकल के आ रहा होगा। एक बार आप ज़रूर से चेक कर लीजिए, 178 डेज़ आपका यहाँ पे निकल के आ रहा होगा, जो कि आपका बिल्कुल भी मैच नहीं हो रहा है 182 डेज़ या फिर उससे ज़्यादा से, ठीक है। मतलब कि 182 डेज़ या फिर उससे ज़्यादा है तो वो रेसिडेंट है। लेकिन यह क्या इनका स्टे प्रीवियस ईयर में, प्रीवियस ईयर में क्या इनका स्टे 182 डेज़ या फिर उससे ज़्यादा रहा? आंसर इज़ नो, तो ये नॉन रेसिडेंट है, ठीक है। तो इसका आंसर यहाँ पे हम देखते हैं तो यहाँ पे ये देख सकते हैं आपके पास में। अच्छा, एक और चीज़ यहाँ पे 29 डेज़ होंगे, फेब है 2024, मतलब कि, अ, 29 डेज़ यहाँ पे रहेंगे। तो यहाँ पे हमें 29 डेज़ लेने पड़ेंगे, 28 हमने ले लिया है, तो 29 डेज़ आपके रहेंगे, तो 179 आपका रहेगा, 179 डेज़, ठीक है। तो ये 179 डेज़ आपको यहाँ पे स्टे देखने को मिलेगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं 179 डेज़ इनका स्टे रहेगा, ठीक है, इन इंडिया। और यहाँ पे कैलकुलेशन दे रखी है, ठीक है। आपको सिंपली यहाँ पे कंडीशन सबसे पहले लिखनी होती है और उसके बाद ये कैलकुलेशन, ये जो आपने आंसर की कैलकुलेशन करी है, ये पूरी की पूरी कैलकुलेशन यहाँ पे इन सेंटेंस आपको लिख देनी है और लास्ट में आपको दिखा देना है कि रेसिडेंट है या फिर नहीं। तो नॉन रेसिडेंट है तो नॉन रेसिडेंट लिखिए, और रेसिडेंट है तो रेसिडेंट में भी कौन सा, ऑर्डिनरी not ordinary, ये भी आपको लिखना होता है। तो ये होल ओवर आपका इलस्ट्रेशन नंबर 1 कंप्लीट होता है।